बाएं हाथ के तेज गेंदबाज chetan sakariya, जिन्हें आईपीएल की इस नीलामी में राजस्थान रॉयल्स ने एक करोड़ बीस लाख रुपए में खरीदा है, उनके पिता नहीं चाहते थे कि उनका बेटा क्रिकेटर बने। करीब चार पांच साल पहले उनके घर में टीवी भी नहीं था। क्रिकेट मैच देखने के लिए chetan अपने दोस्तों के या अपने पड़ोसियों के घर जाता था। chetan ने स्कूल खत्म करने के बाद गुजरात के भावनगर से दस किलोमीटर दूर अपने चाचा के गांव में उनके किराना की दुकान में हाथ बटाना शुरू कर दिया। चाचा ने sakariya के खर्चों का ध्यान रखा और उन्हें सर भाव क्रिकेट एकेडमी में डाल दिया। भावनगर और उसके आसपास के उभरते क्रिकेटरों के लिए सर भाव सिंह क्रिकेट एकेडमी से बेहतर और कोई जगह है ही नहीं। sakariya के पिता जो एक टेम्पो चालक हैं, अपनी कम आय के साथ साथ वो अपने परिवार की देखभाल करते हैं। sakariya इन दिनों विजय हजारे ट्रॉफी के लिए सौराष्ट्र की टीम में है। उन्होंने बताया कि जब वो स्कूल में थे तो उन्हें पढ़ाई और क्रिकेट में संतुलन बनाना पड़ता था, लेकिन बारहवीं करने के बाद उन्होंने अपना पूरा ध्यान क्रिकेट की तरफ केंद्रित किया। वो शाम को ट्रेनिंग करने के लिए जाते और पहले हाफ में अपने चाचा के लिए काम करते थे। उन्होंने बताया कि एक बार उनके स्कूल के कोच ने उनका हौसला अफजाई की जब वो दसवीं में थे। इसके बाद sakariya ने तुरंत भाव सिंह एकेडमी में दाखिला ले लिया। वहां से उन्हें सौराष्ट्र की अंडर सोलह टीम में खेलने का मौका मिला। उसके बाद वो सौराष्ट्र की अंडर नाइनटीन और अंडर तेईस टीम के लिए भी खेले। सौराष्ट्र टीम के सीनियर नेट में गेंदबाजी करने के बाद उन्होंने नवंबर दो हज़ार अठारह में गुजरात के खिलाफ अपना डेब्यू किया और पहली पारी में पांच विकेट हासिल किए। उन्होंने अपने डेब्यू रणजी सीजन में आठ मैचों में उनतीस विकेट हासिल किए, लेकिन टी ट्वेंटी में कसी हुई और विविधता भरी गेंदबाजी करने की उनकी क्षमता थी जो हर किसी की नजर में आई और वह करोड़ों की कमाई करने वाली लीग आईपीएल में आने में सफल हो गए। और उन्होंने बताया कि वो अब आईपीएल का इंतजार कर रहे हैं। sakariya ने गुरुवार को करोड़ों की डील मिलने के बाद सबसे पहले अपने परिवार को फोन किया और उनके साथ खुशी के पल बांटे, क्योंकि यह परिवार काफी दुख में जी रहा था। इसका कारण यह है कि sakariya के परिवार में नया साल दुख के साथ शुरू हुआ था, क्योंकि उनके छोटे भाई ने पिछले महीने आत्महत्या कर ली थी। तो आपको chetan sakariya का यह जीरो से हीरो तक का सफर कैसा लगा, आप हमें comment करके जरूर बताएं। और अन्य ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें।